कि नमस्कार जी मैं हूं हूं शेप डिपी हमारी चैनल डिपिस की चन्वेजन विगन में आप सब का दिल से स्रागत है आज के एपिसोड में हम बना रहे हैं राजस्तानी सब्जी कच्ची हल्दी की सब्जी सर्दी के मौसम में कच्ची हल्दी मिलती है उसी के साथ में लाल गाजर भी मिलते है और हरे मतर भी मिलते है तो आज हम बनाएंगे कच्ची हल्दी की सब्जी हची हल्डी, हरे मितर, लाल गाजर, हरे प्यास, सब बहुत अच्छे मिलते हैं wit और बहुत ताजा मिलते हैं तो आज हम बनाएंगे कच्छी हल्डी की सबजी उसके लीए हमने 500 ग्राम कच्छी हल्डी लेके चील कर छोटे टुक्रों में कट कर लिया है एक कप लिया है हरे मटर, एक कप लिया है लाल गाजर, एक कप लिया है प्यास को बारी कट करके और एक कप लिया है हरी प्यास को लेके और एक कप लिया है टमाटर को कट करके उसके मसाले के लिए हमने लिया है एक कप दई, एक बड़ा चमच धन्याजीरा पौडर, एक चमच पिली मिर्ची का पौडर, एक चमच नमक, आधा चमच हींग, एक चमच अधरक मिर्ची का पेस्ट, एक चमच लेसुन का पेस्ट, एक कप भर के धन्यापत्ता, आधा कप हरी प्यास को काट के लिया है गार्निशिंग के लिए हमने एक पैन के अंदर पीन बड़े चमज घी गरम कर दिया है अब उसमें हम हल्दी डालके मून लेंगे कच्छी हल्दी की सबजी घी में ही बनती है तेल में नहीं बनती है उसका ख्याल रखेगा अच्छे से भुनना है जब तलक वो पक न जाए नहीं तो उसका कड़वापन आ जाता है क्योंकि हल्दी थोड़ी कड़वी लखती है ऐसे ही खाई तो हल्दी का कलर टेंज होना तक भुनना है ये इसकी फ्लेम मीडियम रखनी है हमारी हल्दी पक चुकी है बून चुकी है अब हम इसमें प्यास डालेंगे लैसुन की पेस डालेंगे अधरत मीर्ची की पेस डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे और इन सब को बून लेंगे प्यास थोड़े ट्रांस्लुसंट हो जाए तब तक पकाना है ज्यादा नहीं पकाना है अब इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे और मिला लेंगे अब गाजर डाल देंगे उसे भी मिला लेंगे एक बड़ा चमस घी डालेंगे अच्छे से मिला लेंगे यह सबजी में घी यादा जाता है क्योंकि यह घी में ही पकती है इसे डब के रख देंगे एक तीन मिनिट के लिए और स्लो फ्लेम के उपर पकने देंगे थोड़ा मिला लेंगे और आब इसमें टमाटर डाल देंगे और मतर दाल लेंगे और मिला लेंगे फिर से ढब के दो मिनिट तक पकाएंगे के ड्यूोंकि आघ अच 음악 के बुर्भी बायोंकि झाच मिला लेंगे फिर से पुरा दन्यापटा दाल जाल देंगे और ग्रीन अनियंस डालेंगे श्प्रिंग अनियंस और मिला लेंगे फिर से ढख के रख देंगे दो मीट तक उसके बाद देखेंगे देख लेते हैं और थोड़ा मिला लेते हैं अब हम इसमें दही डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे पीली मिर्ची का पाउडर ओनलाइन मिल जाता है या तो कोई पंसारी या तो किराने वाले के पास भी मिल जाएगा अगर पीली मिर्ची आपको नहीं मिल रही है तो फिर आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हो अगर नहीं मिल जाती है तो भैतर है इसे अच्छे से मिलाना है दही को दही को मिलाते रहना है जब तलक अच्छे से वो गी में मिलना जाएगा बहुती स्वादिस बनती है सब्जी बड़ी रिच्छे गी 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 है लेकिन बहुती गुनकारी है सब्जी के मौसम में बहुती लाबदायक है हल्दी तो आप सबको पता है कितनी लाबदायक होती है हमारे शरीर के लिए हमारी इम्यून सिस्टम के लिए हमारा मेटाबोलिजम भी अच्छा रहता है दही मिल गया है पूरा गी के साथ में सब्जी के साथ में अब हम इसे डग के एक तीन मिनिट पकाएंगे देख लेते हैं वाँ फर्स क्लास क्या टेक्स्चर आया है क्या कलर आया है इतनी सुन्दर दिखती है हरी हरी पिली पिली हमारी कच्छी हल्दी की सब्जी बिलकुल रेडी है अब एक पांच मिनिट के लिए गेज बंद करने के बाद रख देंगे ढग कर और बाद में साब करेंगे हमारी सब्जी डेडी है इसे जड़ देते हैं इस बंद कर देते हैं और पांच मिनिट के बाद हम साव करेंगे हमारी कच्छी हल्दी की सब्जी हम साव कर देते हैं उसके ऊपर धन्य पती से गारनेशिंग करेंगे थोड़ा और थोड़ा हरी प्यास से गारनेशिंग करेंगे हमारी कच्ची हल्दी की सब्जी हमने हरे प्याज और धन्या पत्ते से गामिश करके सव कर दी है इसे बाजरे की रोटी जवार की रोटी रोटी पराठा और चावल के साथ बहुत स्वादिस्ट लगती है लेकिन सबसे ज्यादा स्वाद इसका बाजरे की रोटी और जवार की रोटी के साथ आता है अब जरूर बनाएएगा कच्छी हल्दी सर्दी के मौसम में ही मिलती है और बहुत ही उप्योगी है और बहुत ही फाइदेकारक है वो इम्मिनिटी बढ़ाती है पाचन शक्ती बढ़ाती है खून साफ करने में मदद करती है हाट की प्रोब्ल होती है तो निट्रलाइज करने के लिए गी में पकाई जाती है नीचे डिस्क्रिप्शन में कच्छी हल्दी की सबजी के इंग्रेडियन्स और प्रोसिजर डिटेल में दिया है उसी के साथ में हमारा प्लेलीस्ट दाल कड़ी सबजी करी का लिंक भी दिया हुआ है अब जर अप्लोड कीजिएगा हमारे एपीसओद शंडी को और थंसडी को दुपर को दो बज़े फ्लोड होते हैं हमारे फिस्टियोर स्पेशल के एपीसौट सुवह दुपर दस बज़े अप्लोड होते हैं और अबसे माईने का आदर Swp हर दूबज किजिएगा, अपना खायर रखिएगा, खुश रहिएगा, सुखी रहिएगा, सवस्तर रहिएगा, शुक्रिया, धनेवाद, नमस्कार.